Hello and welcome to TV KA PATAKA. Well दोस्तों, बिग बॉस सीजन 16 के घर के अंदर tina datta अब पूरे तरीके से इस बात के लिए मजबूर हो चुकी हैं कि उन्हें अब इस घर से बाहर जाना है। उनके ऊपर लग रहे, उनके करेक्टर पर उठ रही उंगलियां अब उनसे और बर्दाश्त नहीं हो रही। एक तरफ जहां आपको बता दें कि tina datta को फैंस कह रहे हैं कि उन्हें उनके कर्मों के फल मिल रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि tina datta को घर से निकलते ही कलर्स टीवी का एक सुपरहिट शो ऑफर हो चुका है। जी हाँ, लाखों की कमाई होने वाली है tina datta की उस सीरियल के ज़रिए। आखिर किस तरह से tina datta की इस टीम ने इतनी बड़ी गुड न्यूज़ को हासिल किया, बताएंगे आपको आने वाला tina datta का नया सीरियल। लेकिन उससे पहले दोस्तों, चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना आप बिल्कुल ना भूलें। वेल दोस्तों, tina datta फिलहाल बिग बॉस 16 में है, लेकिन बिग बॉस 16 के अंदर मौजूद सभी कॉन्टेस्टेंट्स जब बाहर आएंगे तो उनके पास इंडस्ट्री का कोई ना कोई काम तैयार होगा, जैसे कि tina datta का। दोस्तों, आपको बता दें कि tina datta को कलर्स टीवी का सुपरहिट सीरियल बैरिस्टर बाबू का सेकंड सीजन यानी कि दुर्गा और चारू में tina datta एक अहम किरदार निभाती हुई नजर आ सकती हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि सीरियल दुर्गा और चारू अब जाने वाला है एक बहुत बड़े जनरेशन लीप में, जहां पे दुर्गा और चारू नाम की ये दो छोटी-छोटी बेटियां बड़ी हो जाएंगी। एक तरफ दोस्तों, जहां चारू का कैरेक्टर बहुत ही ज़्यादा बबली लड़की का है जो बहुत उछल कूद करती है, तेज़ तर्रार है, और इसका रिप्लेसमेंट होने वाला था कनिका मान से, जो कि बड़ी चारू का किरदार निभाने वाली हैं। तो वहीं दोस्तों, अब दूसरी हैं दुर्गा। दुर्गा एक शांत स्वभाव की भोली लड़की है जो कि चारू की बड़ी बहन भी है। ऐसे में इनका रिप्लेसमेंट ढूंढ पाना थोड़ा सा मुश्किल नज़र आ रहा था, लेकिन दोस्तों आखिरकार दुर्गा और चारू सीरियल के मेकर्स ने tina datta को दुर्गा के कैरेक्टर के लिए फाइनलाइज कर लिया है। इसकी बड़ी वजह यह है कि इस तरह का कैरेक्टर tina datta पहले उतरन नाम के सीरियल में निभा चुकी हैं, जिसमें उन्होंने बड़ी बहन होने का किरदार निभाया था और वो काफ़ी ज़्यादा शांत और सुशील घर की बहू थी, बेटी भी थी। इसीलिए दुर्गा और चारू में भी उसी तरह का स्वभाव नज़र आ सकता है। आप क्या कहेंगे, हमें कमेंट्स में अपने व्यूज़ आप ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।